हेलो फ्रेंट्स विल्कम टो मैं चैनल और आज हम बनाएंगे चटपटी तीखी मज़ेदार चौपटी स्टाइल भेलपूरी यह बनाने में बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन जाती है तो यह रेसीपिय आपको मेरी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें अगर मेर ने बारिक काट लिया है और हमें चाहिए इंबली की चटनी तो यह मैंने घर में बनाई है चाहिए तो आप मार्केट सी भी ला सकते है अ कि नमकीन और सेव लिया है मैंने तो भेल बनाने के हम प्रोसेस शुरू कर दें इसमें हम डालेंगे प्याज हरी मिर्च टमाटर तो हम टमाटर थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए रखेंगे हरा दनिया तो हरा दनिया भी हम गार्निशिंग के लिए थोड़ा रख रहे है नमकीन नमकीन भी हमें थोड़ी सी गार्निशिंग के लिए रखनी है तो इसमें हम डालेंगे इंबली की चटनी तो आप यह टेस्ट की अको दाल सकते हैं आप जितना खट्टा खा सकते उतना डाल सकते इसमें अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो मैं सज़ेक्स करूंगी कि आप बहल बनाते समय एक बड़े पतेले में ही बनाई है ताकि अच्छे से मिक्स करने के लिए आसानि हो जाती है तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इस इमली की चटनी में चाट मसाला मिर्ची पाउडर नमक सब होता है अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको तो यह बहला मरी अच्छे से मिक्स हो चुकी है जैसके आप देख सकते हैं तो इस तरह हमारी बेल बनकर तयार है इसको हम एक प्लेट में शारू कर लेंगे यह बेल बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाती है अब इस बेल के उपर हम डालेंगे थोड़ी सी इमली की चटनी थोड़ासा कटावा टमाटर थोड़ासा कटावा प्याज हरा दनिया थोड़ासा नमकिन और थोड़ी सी सेव तो इस तरह हमारी चटपटी तीखी और चवपाटी स्टाइल भेल पूरी बनकर तयार है यह बेल चवपाटी पर जैसे बनती है वैसे बनकर तयार है जैसे कि आप देख सकते हैं इस बेल को आप घर पर ज़रूर बनाईए और सबको खीलाईए तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरे रेसिपी आपको ज़रूर अच्छी लिगी होगी यह किसी ऐसी रेसिपी के साथ तब तक हसते रहे हैं खुश रहे हैं और मौस्ट इंपोर्टन खाते रहे हैं तब तक के लिए बाबाए